हाँ तो ये सब लोग तैयार हो जाओ और ध्यान सुनो हमारा नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट लॉ से पहले की थोड़ी चीज़ है ये, मतलब सेकंड लॉ ऑफ मोशन से पहले की थोड़ी चीज़ है, सेकंड लॉ ऑफ न्यूटन से पहले की। अच्छा, हमने पहले फर्स्ट लॉ में क्या पढ़ा था कि कोई बॉडी अगर है उसको चलाए रखने के लिए या <clears throat> चल रही है तो चलती रहेगी, रुकी हुई है तो रुकी रहेगी, जब तक कि हम कोई बाहरी फोर्स या बाहरी इफेक्ट उस पर नहीं डालते, मतलब बाहर से कोई चीज़ कोई काम उस पर नहीं करती है, तब तक वो जैसे है वैसी कंडीशन बनी रहेगी। तो इसके बारे में आगे क्लैरिफाई किया न्यूटन ने सेकंड लॉ में कि वो दरअसल है क्या चीज़ जो एक्सटर्नल एफर्ट हमें लगाना पड़ता है। तो जब इसको स्टडी कर रहा था तो वो एक कंक्लूजन में पहुँचा कि ये जो एक्सटर्नल एफर्ट हमको लगाना पड़ता है उसके इनर्शिया को बदलने के लिए, ये डिपेंड करता है उसके मास के ऊपर, है ना। अगर कोई चीज़ भारी है, अगर उसका इनर्शिया आपको चेंज करना है, ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी, ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा। अगर कम है तो कम एफर्ट लगाना पड़ेगा। देखो ये फोर्स की बात नहीं कर रहे, फोर्स पे तो बहुत देर के बाद पहुंचा, अभी सिंपल कुछ एफर्ट था जो उसको लगाना पड़ रहा था उसकी वैल्यू को, इनर्शिया को चेंज करने के लिए। तो इस कंक्लूजन पे पहुंचा कि वो मास पे डिपेंड करता है। आप समझ सकते हो ना भाई, एक बड़ा सा ट्रक आ रहा है, अगर आप उस ट्रक को रोकना चाहते हो तो बहुत फोर्स लगानी पड़ेगी। वही अगर कोई साइकिल आ रही है, कम फोर्स से काम चल जाएगा, कम एफर्ट से काम चल जाएगा, कम दम लगाना पड़ेगा आपको। तो वो मास पे डिपेंड करता है जो एक्सटर्नल एफर्ट हम लगाते हैं। उसके बाद वो पहुंचा इस चीज़ पे कि भाई जितना वो तेज आएगी उस पर भी डिपेंड करता है। मान लो ट्रक है बहुत तेज आ रहा है तो बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, अगर धीरे आ रहा था तो कम एफर्ट में काम चलेगा, या ट्रक तो चलो आप रोक ही नहीं पाओगे, इमेजिन नहीं कर पा रहे हो, कर पा रहे होंगे। एक सिंपल बॉल को समझो, क्रिकेट बॉल है, बहुत तेज हिट की गई, की गई है, उसको कैच करने के लिए यानी कि रोकने के लिए, यानी उसका मोमेंटम या इनर्शिया, सॉरी इनर्शिया चेंज करने के लिए, मोमेंटम भूल जाओ अभी, उसका इनर्शिया चेंज करने के लिए आपको ज़्यादा एफर्ट लगाने पड़ेंगे। अगर वही बॉल धीरे से आ रही होती तो उसका इनर्शिया चेंज करने के लिए आपको कम एफर्ट लगाने पड़ते। तो सेकंड कंक्लूजन, कंक्लूजन में पहुंचा कि ये चीज़ जिसको हम एफर्ट बोल रहे हैं ये कुछ उसकी वेलोसिटी पे भी डिपेंड करती है। तो दो बातें उसके सामने आई, वो जितना भारी होगी उतना ज़्यादा उसका इनर्शिया का इफेक्ट रहेगा चेंज करने के लिए। दूसरी चीज़, अगर उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो भी हमको ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा उसको रोकने के लिए। उसने इन दोनों क्लब किया और एक चीज़ बनी मास इनटू वेलोसिटी। और फिजिक्स में ये चीज़ अपने आप में एक फिजिकल क्वांटिटी बन गई बाद में, क्योंकि ये बहुत सारी जगहों पे इकट्ठी आती है। उसकी मास, किसी बॉडी की मास और वेलोसिटी बहुत सारी जगहों पे हम एक साथ यूज़ करते हैं। तो फिर हमने इसको एक फिजिकल क्वांटिटी की तरह ही डिफाइन कर दिया, इसको एक अलग पहचान दे दी। कुछ समझ में आया कि मास इनटू वेलोसिटी जो हमारी टर्म बन रही है ये फिजिक्स में बहुत सारे जगहों पे एक तो एक साथ आती है, दूसरा इसका अपना कुछ फिजिकल मीनिंग बनता है, तो इसलिए हमने इसको एक अलग से पहचान दी।
इसको एक अलग से नाम दिया गया और इसे बोल दिया गया मोमेंटम। ठीक है, इसे क्या कह दिया गया? मोमेंटम। तो ये उसका मोमेंटम हुआ, इसको वी से पी से भी डिनोट करते हैं, कैपिटल पी से या स्मॉल पी से इसको डिनोट किया जाता है, इसको बोलते हैं मोमेंटम। ये होता है मास इंटू वेलोसिटी। ठीक, इसकी यूनिट होती है KG metre per second, KG into metre per second, ऐसा है केजी इंटू मीटर पर सेकंड, ये इसकी यूनिट होती है, ऐसा यूनिट होती है। ठीक है, मोमेंटम क्या है? किसी बॉडी के मास को वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दो तो उसका मोमेंटम बन जाता है। इसका आगे एक रोल आएगा सेकंड लॉ में, तो अभी मैंने सिर्फ उसका बेसिक उठाया है कि मोमेंटम कहते किसको हैं, ठीक है, ताकि थोड़ा थोड़ा स्टेप बाय स्टेप चलेंगे एक एक चीज़ समझते हुए। तो ये समझ में आप इसको क्या बोलते हैं हम, इसकी यूनिट। अब एक एग्जाम्पल लिया मैंने, कोई हमसे पूछे एक, कि कैसे निकालेंगे मोमेंटम को, तो उसका एग्जाम्पल लिया मैंने। कोई बॉल है, इसका मास था 200 ग्राम, 200 ग्राम ही कोई बॉल है और वो चल रही है 20 मीटर पर सेकंड, 20 मीटर पर सेकंड पे चल के जा रही है, तो उसका मोमेंटम कितना आएगा उसको निकाला। कैसे निकालोगे आप, 200 ग्राम थाउजेंड से डिवाइड करो, क्या हो जाएगा, के जी इंटू ट्वेंटी, तो ये कितना बना, फोर के जी मीटर पर सेकंड। तो इस तरीके से मोमेंटम निकाला जाता है। मोमेंटम अपने आप में एक फिजिकल क्वांटिटी होती है जो हमने उसको एक अलग पहचान दी हुई है, क्योंकि वो बहुत सारी जगहों पे एक साथ आता है, तो मास इंटू वेलोसिटी उसकी एक अलग ही पहचान, अलग ही आइडेंटिटी बन गई, अलग से वो एक फिजिकल क्वांटिटी की तरह हम पढ़ते हैं। ठीक, तो ये था हमारा मोमेंटम के बारे में एक छोटी सी बात। ठीक है, तो अच्छा, जो आपकी बुक है उसको साइड बाय साइड जितना मैं पढ़ाता हूँ उतना थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहो, तो आपको अंदाज़ा होता है क्या है। देखो ये जो चीज़ मैंने आपको एक तरीके से निचोड़ बताया है इस चीज़ का कि ये क्या है, तो आप जब बुक को पढ़ोगे तो आपको उसके बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे, चीज़ें थोड़ी समझ में आएंगी। तो पहले मुझे सुनो, उसके बाद अपनी बुक का एक दो पेज रीड करो, बस इतना काफ़ी है। जैसा मैं बोलता हूँ उतना उतना करते चले जाओ, आपको बहुत ज़बरदस्त प्रैक्टिस आएगी, लास्ट जाते थे बढ़िया से सीख जाओगे।